हेलो स्टूडेंट, जीत आईएएस की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। देखिए, आज मैं आप लोगों के लिए <clears throat> उत्तराखंड लोअर पीसीएस में जो सेकंड पेपर है उसमें जो एसे का सेक्शन है, एक एसे आपके साथ डिस्कस करूंगा। एसे कैसे लिखा जाता है, उसको कैसे ड्राफ्टिंग किया जाता है, ये मैं पहले भी आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं। तो आज जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा <clears throat> Child Labour यानी बाल श्रम। बाल श्रम क्या है और इसके समाधान, समाधान क्या है, अर्थात child labour and solution. Student, सभी लोग जानते हैं कि Child Labour क्या होता है, ठीक, लेकिन इस एसे को कैसे लिखा जाएगा, तो आपको जब भी एसे लिखना हो तो उसे सेक्शन में तोड़ना है आपको, और जहां भी आपको हेडिंग डालने की जरूरत होती है वहां हेडिंग नहीं डालना, वहीं पर आपको पैराग्राफ चेंज कर देना है। तो देखिए, इस एसे को यदि हम लिखें तो सबसे पहले हमें एक पैराग्राफ में लिखना होगा कि व्हाट इज Child Labour, यानी बाल श्रम क्या है, बाल श्रम क्या है, इसकी कंडीशन यानी भारत के संदर्भ में इसकी स्थिति क्या है, यानी हम इसमें <clears throat> कुछ इकोनॉमिकल डाटा देंगे यहाँ पर। फिर बाल श्रम के रीजन क्या है, अर्थात कारण क्या है, <clears throat> नेक्स्ट पैराग्राफ में हमें ये देखना है। फिर इसके संवैधानिक उपबंध क्या है, संवैधानिक उपबंध, संवैधानिक उपबंध का मतलब होता है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बाल श्रम के लिए क्या-क्या प्रावधान किए गए हैं। फिर इसमें सरकारी प्रयास लिखेंगे, सरकारी प्रयास, सरकारी प्रयास यानी कॉन्स्टिट्यूशन के अ, अ, अदर कौन-कौन सी योजनाएं बाल श्रम को रोकने के लिए चलाई जा रही हैं, ठीक। और इसका, इसके बाद हम कंक्लूजन लिखेंगे, कंक्लूजन उपबंध लिखेंगे। देखिए, इसके ऊपर आप बहुत कुछ लिख सकते हैं, लेकिन ये यूपीएससी का एसे नहीं है, यहाँ स्टेट का है और यहाँ वर्ड लिमिट का हमें ध्यान रखना है, चूंकि यहाँ <clears throat> 400 वर्ड्स में ये हमें लिखना है। वो बात अलग है कि 10, 15, 20 वर्ड्स ऊपर नीचे हो जाते हैं, अगर इससे ज़्यादा होते हैं तो अंकों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, यानी माइनस मार्किंग होती है। <clears throat> तो स्टूडेंट्स देखिए, अब मैं ये एसे आपके साथ डिस्कस करूंगा और पीडीएफ भी आपके साथ पास जाती है। अब मुझे ये तो नहीं पता यूट्यूब पे जाती है नहीं, क्योंकि जो लाइव जीता इसका लाइव बैच चल रहा है मेंस के लिए, उसमें जाती है। चलो स्टूडेंट्स, अब मैं शुरुआत करता हूँ। <clears throat> देखिए, बाल श्रम, बाल श्रम क्या है, सबसे पहले हम देखेंगे कि बाल श्रम क्या है, श्रम क्या है। एक्चुअली में बाल श्रम क्या है, देखिए, 14 वर्ष से कम आयु के जो बच्चे होते हैं, वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं, बच्चों, बच्चों को व्यावसायिक कार्यों में लगाना, व्यावसायिक, कार्यों में लगाना ही क्या है, ये बाल श्रम है, बाल श्रम है। <coughs> व्यावसायिक से मतलब होता है कॉमर्शियल एक्टिविटी, यानी मैं अपने ही बच्चे से जिसकी एज चौदह वर्ष से कम है अपने घर में काम कराता हूं तो बाल श्रम नहीं है, लेकिन किसी और का बच्चा वैतनिक रूप पर <clears throat> यदि कार्य करता है तो बाल श्रम है। चौदह वर्ष से कम आयु का बच्चा यदि अपनी होटल, चाय की दुकान आदि आदि स्थान पर कार्य करता है तो वो भी बाल श्रम होता है। बाल श्रम <clears throat> ये बाल श्रम है। तो देखिए बाल श्रम, ये जो बाल श्रम है, बाल श्रम, बाल श्रम अर्थात इसके संदर्भ में हम कह सकते हैं जो बच्चे होते हैं, बच्चे ये किसी राष्ट्र की, किसी राष्ट्र, राष्ट्र की संपत्ति ही नहीं, यानी प्रॉपर्टी ही नहीं, बल्कि <clears throat> ये भविष्य के, ये भविष्य के ह्यूमन रिसोर्सेज यानी मानव संसाधन है। तो मानव संसाधन है, मानव संसाधन। तो ह्यूमन रिसोर्स के रूप में <clears throat> ये बच्चे जो होते हैं ये ह्यूमन रिसोर्स हैं और <clears throat> इनसे राष्ट्र को बड़ी संभावनाएं होती हैं, राष्ट्र को बड़ी बड़ी संभावना है, संभावना है। देखिए <clears throat> ये जो बाल श्रम है, बाल श्रम ये किसी सभ्य समाज, कोई भी किसी सभ्य समाज, सभ्य समाज के लिए कलंक है, समाज के लिए ये कलंक है, कलंक है। अगर हम भारत के संदर्भ में देखते हैं, भारत के संदर्भ में, तो भारत की जो ज्वलंत, ज्वलंत समस्याएं हैं, ज्वलंत समस्याओं में, समस्याओं में से एक है, ज्वलंत, ज्वलंत समस्याओं में से एक है। <clears throat> तो देखिए स्टूडेंट्स, Child Labour क्या है उस पर एक पैराग्राफ इंट्रो के रूप में आप इस तरीके से देंगे। अब इसके बाद <clears throat> भारत में इसकी स्थिति क्या है, तो यहां पर हम पैराग्राफ चेंज करेंगे। अगर हम सरकारी आंकड़ों की बात करते हैं, डाटा की बात करते हैं, डाटा देखिए एक नाम आता है यहां पर यूनिसेफ, यूनिसेफ सॉरी यूनिसेफ नहीं है, माफी चाहता हूं, यूएनडीपी। यूएनडीपी की जो, जो एचडीआर यानी यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है, उसकी जो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट है, इसके अनुसार भारत में एट प्रेजेंट दस करोड़, दस करोड़ से अधिक बाल श्रम है, बाल श्रम है। अगर हम बात करते हैं, <clears throat> एक नाम आता है centre for concern, centre for centre for concern concern of child labour, child labour की अगर बात करें तो यहां भी लगभग 12 करोड़ बाल श्रम है। स्टूडेंट्स, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो भारत में लगभग 24 करोड़ बाल श्रम है। इतना करोड़ बाल श्रम आज भी है। ये जो इंडिया का जीडीपी है, इस जीडीपी में 20% जो योगदान होता है, योगदान ये श्रमिक लोगों का है, श्रमिक लोगों का है। और इस 20 में से 7% की अगर हम बात करें तो ये बाल श्रम है, बाल श्रम। तो देखिए स्टूडेंट्स, इंडिया के अंदर बाल श्रम कितना फल फूल रहा है, लेकिन आखिर इसके रीजन क्या हैं, ये डेटा मैंने आपके साथ डिस्कस किया। तो इसके कारण हमारा जो समाज है इसी में मौजूद है। अब उन कारणों पे चर्चा करते हैं। देखिए अब फिर आप क्या करेंगे, एक पैराग्राफ चेंज करेंगे और इसके कारण <clears throat> देखिए, इसके जो कारण हैं एक्चुअली में इसके कुछ सोशल और इकोनॉमिकल, यानी इसके सामाजिक कारण भी हैं, सामाजिक और इसके आर्थिक कारण भी हैं, आर्थिक कारण भी हैं। स्टूडेंट सामाजिक कारणों की बात करें <clears throat> तो देखिए समा यहाँ पर जो परिवार हैं, परिवार का बड़ा होना, परिवार का बड़ा होना, भारत के अंदर परिवार बड़े हैं लेकिन आय, आय कम है, कम है। तो ऐसी स्थिति में जो अभिभावक होते हैं, पेरेंट्स, अभिभावक, ये परिवार की पूर्ति नहीं कर पाते, पूर्ति नहीं कर पाते, नहीं कर पाते, और मजबूरन क्या होता है, बच्चों से कार्य कराया जाता है। एक चीज इसके साथ साथ भारत में बेरोजगारी है, बेरोजगारी है, बेरोजगारी की है, और वहीं दूसरी ओर भारत के अंदर बेरोजगारी भत्ते की व्यवस्था भी नहीं है, बेरोजगारी भत्ते की भत्ते की व्यवस्था नहीं है। तो देखिए यहाँ अभिभावक क्या करते हैं, यहाँ अभिभावकों की यदि बात की जाए, अभिभावक, अभिभावक यहाँ शिक्षा के स्थान पर, शिक्षा के स्थान पर, स्थान पर जो आर्थिक उपार्जन होता है, आर्थिक उपार्जन, उपार्जन, इसको प्राथमिकता देते हैं, इसको प्राथमिकता, इसको प्राथमिकता देते हैं। वहीं दूसरी ओर यदि आर्थिक कारणों की बात करें, मैं यहां ले आता हूं इस लाइन को, आर्थिक कारणों में स्टूडेंट्स देखिए भारत के अंदर शिक्षा का अभाव है। चलो इस पॉइंट को मैं हटा देता हूं यहां पर। देखिए भारत में गरीबी है, गरीबी है, जनसंख्या अधिक है, जनसंख्या अधिक है, अधिक है। तो देखिए, जनसंख्या अधिक होने के कारण सभी को रोजगार नहीं दिया जाता, सभी को रोजगार नहीं दिया, दिया जाता। देखिए, गरीबी और जनसंख्या का गहरा ताल्लुक है। अगर आप ही सोचिए, भारत की अगर हम ज्योग्राफिकल एक्सटेंशन यानी एरिया की बात करें तो, तो वर्ल्ड का मात्र 2.4% एरिया भारत के पास है। अगर हम पॉपुलेशन की बात करें, 2011 के डेटा की अगर बात करते हैं तो 17.5% पॉपुलेशन इंडिया के अंदर थी, और मैं देखता हूं जब 21 के डाटा आएंगे कहीं ये 19% ना हो जाए। तो जब जनसंख्या इतनी है <clears throat> तो इतनी जनसंख्या को रोजगार नहीं दिया जाएगा तो लोग <clears throat> ऑब्वियसली यहाँ गरीबी होगी। तो जो गरीबी है, गरीबी स्टूडेंट्स, ये गरीबी, तो इन लोगों की कुछ मानसिकता ऐसी होती है कि यहाँ बच्चे भी अधिक होते हैं, बच्चे अधिक होते हैं, अधिक होते हैं। बच्चे अधिक होने का मेन रीजन ये है, इन लोगों का मानना है कि जितने हाथ होंगे, जितने, जितने हाथ होंगे, हाथ होंगे, उतने ही रोजगार होंगे, उतने ही, उतने ही रोजगार होंगे, रोजगार होंगे। अर्थात अधिक बच्चे होंगे तो अधिक रोजगार होंगे। तो ये सिर्फ एक मानसिकता है। अब आप इमेजिन कीजिए, जो राष्ट्र के मानव संसाधन हैं, कार्य स्थलों पर उनका शोषण होता है, है ना, उनका शारीरिक शोषण, मानसिक शोषण, सेक्सुअल हरासमेंट होता है। तो ऐसी स्थिति में जो मानव संसाधन होते हैं, है ना, वो वहीं पर देखा जाए उनका बौद्धिक विकास, शारीरिक विकास वहीं पर रुक जाता है। तो अब हम देखिए इसको, इसके प्रभाव क्या होते हैं। प्रभाव, प्रभाव बाल श्रम के, चूंकि ये जो बच्चे होते हैं, बच्चे, इनका शारीरिक शोषण होता है, शारीरिक शोषण, फिजिकल एक्सप्लोटेशन, इनका मानसिक शोषण होता है, मानसिक शोषण होता है, शोषण, और कई बार इनका सेक्सुअल हरासमेंट यानी यौन शोषण होता है, यौन शोषण होता है। स्टूडेंट्स देखिए, यौन शोषण होता है। बाल श्रम वैसे अपने आप में बुराई नहीं है, है ना, लेकिन अब दिक्कत ये होती है कि इनको के साथ मारपीट होती है, टॉर्चर, मेंटली टॉर्चर किया जाता है, सेक्सुअल हरासमेंट किया जाता है। ये एक अपने आप में बुराई है। ऐसे बहुत से बच्चे हैं जो होटल आदि, होटलों में, होटलों में या छोटे-छोटे कारखानों में, कारखानों में ये कार्य कर रहे हैं। इनकी शिनाख्त तो है, शिनाख्त, शिनाख्त तो इनकी है कि कौन-कौन है, लेकिन इनका कोई परिचय नहीं है, परिचय नहीं है, परिचय नहीं। तो ये बड़े दुर्भाग्य की बात है। अगर हमें किसी के जीवन को लौटाने का अधिकार नहीं है तो जीवन को लूटने का भी अधिकार नहीं है। वैसे सरकार ने इसमें एक व्यवस्था और भी की है, वो भी मैं आपको बता देना चाहूंगा। परिवार के सहयोग के रूप में, परिवार के सहयोग के रूप में यदि कोई विकल्प नहीं है तो चौदह वर्ष से कम आयु का बच्चा कार्य तो कर सकता है, लेकिन वो जोखिमपूर्ण कार्य नहीं करेगा। और दूसरी बात, आप इमेजिंग करना, कोरिलेट करना सीखिए। यदि वो कार्य करेगा तो राइट ऑफ एजुकेशन उसका फंडामेंटल राइट है, उससे वंचित हो जाएगा, तो गलत हो जाता है। तो ध्यान रखना, वो सहयोग के रूप में कार्य तो कर सकता है, लेकिन वो जोखिमपूर्ण नहीं होना चाहिए और उसके साथ साथ वो शिक्षा से वंचित नहीं होना चाहिए। यानी जो स्कूल टाइम है उसके बाद कुछ एक्स्ट्रा वो कर सकता है। तो देखिए स्टूडेंट्स, <clears throat> अब इसमें नेक्स्ट पैराग्राफ चेंज करेंगे और पैराग्राफ जब चेंज करते हैं, ध्यान रखना, जैसे यहां से लिखते आ रहे हैं तो हमें यहां से लेकर कम से कम इतना स्पेस छोड़ना है और उसको यहां से नहीं लिखना, यहां से थोड़ा स्पेस छोड़ के हमें लिखना होता है। चलो ऐसे लिखेंगे। अब इसमें सरकारी उपबंध की बात करें, देखिए हाँ संवैधानिक, इसके संवैधानिक उपबंध की बात की जाए तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल फिफ्टीन थ्री क्या कहता है, ये <clears throat> बच्चों के, बच्चों के विकास के लिए, विकास के लिए, विकास के लिए सरकार कानून बना सकती है, सरकार कानून बना सकती है, ये इसमें व्यवस्था की गई है। वहीं पर आर्टिकल 23 में कहता है, 23, देखिए आर्टिकल 23 ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ट्रैफिकिंग के लिए है। ह्यूमन ट्रैफिकिंग यानी ये जो बच्चे हैं, बच्चे, इन बच्चों की खरीद फरोख्त नहीं होगी, खरीद फरोख्त नहीं होगी, फरोख्त यानी इनका ट्रेड नहीं होगा, ह्यूमन ट्रैफिकिंग। इसी तरीके से क्या कहता है आर्टिकल 24 कहता है ये बाल, बाल श्रम का निषेध करता है, बाल श्रम का निषेध करता है, यानी बाल श्रम को रोकने की बात की गई है। इसी तरीके से हम देखिए हमारे जो डीपीएस हैं, directive principles of state policy, उसमें भी देखिए बच्चों के विकास के लिए, बच्चों के विकास के लिए, विकास के लिए के लिए निर्देश देने की बात की गई है, निर्देश देने की बात की गई है, बात की गई है। तो स्टूडेंट्स देखिए यहां पर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो है उसको एक पैराग्राफ के रूप में लिख देंगे, लेकिन इसके साथ साथ जो हमारी भारत सरकार है उसने भी कई योजनाएं चला रखी हैं, उनकी बात करें। देखिए बच्चों को, <clears throat> बच्चों के संरक्षण के लिए पोस्को कानून लाया गया है, पोस्को, पोस्को एक्ट कानून लाया गया है, कानून लाया गया है। इसके साथ साथ बाल श्रम सेल बनाई गई है, बाल श्रम सेल बनाई गई है, सेल बनाई गई है। इसी तरीके से 2007 की यदि बात करें तो यहाँ बाल संरक्षण अधिनियम, चाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट।
अधिनियम बनाया गया है, अधिनियम बनाया गया है। स्टूडेंट्स, बच्चों के विकास के लिए सरकार ने आर्टिकल 21 ए इसमें इसमें राइट ऑफ एजुकेशन की बात की गई है, एजुकेशन की बात की गई है। बच्चों को निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की गई है। इसी तरीके से आर्टिकल 51 ए जो फंडामेंटल ड्यूटी है, इसमें फंडामेंटल ड्यूटी में ग्यारहवा जो फंडामेंटल ड्यूटी है उसमें भी बच्चों के लिए शिक्षा की बात की गई है, शिक्षा। वैसे आर्टिकल 45 में भी कहा गया। अब देखिए यहां पर बात यह है, यहां पर बच्चों को शिक्षा के अधिकार की बात की गई है, अर्थात राज्य यदि शिक्षा की व्यवस्था नहीं करता तो राज्य के अगेंस्ट जा सकते हैं। लेकिन इसी चीज को आर्टिकल 51 ए में जो दिया गया है, यहाँ अभिभावक यानी पेरेंट्स का कर्तव्य है कि वो बच्चों को स्कूल तक लेकर जाए। तो स्टूडेंट्स देखिए ये है, है ना। देखिए बच्चों के लिए यहाँ पर मिड डे मील स्कीम भी चलाई गई है, मिड डे डे मील यानी मध्यान्ह भोजन की भी व्यवस्था की गई है। यानी गरीब परिवारों को एक तरीके से लालच भी दिया जा रहा है कि बच्चे, बच्चों को खाना भी मिलेगा, आप अपने स्कूल में बच्चों को स्कूल में भेजें। तो स्टूडेंट्स चूंकि इसमें बहुत कुछ लिखा जा सकता है, लिखा बहुत कुछ जा सकता है, लेकिन हमें सब सीमा के दायरे में रहकर हमें लिखना होगा। तो सरकार की जो ये योजनाएं हैं, इसके साथ साथ बहुत से गैर सरकारी संगठन यानी एनजीओ, एनजीओ भी कार्य कर रहे हैं, भी कार्य कर रहे हैं, एनजीओ भी कार्य कर रहे हैं। तो देखिए सरकारी प्रयास भी हैं, एनजीओ भी, लेकिन जो हमारी नौकरशाही है, है ना, नौकरशाही के कारण ये भेंट चढ़ चुके हैं। जितने भी अभियान चलाए जा रहे हैं, आज भी हम देखते हैं पोस्को एक्ट भी लाया गया है, यह तो जागरूकता का अभाव मानिए, कुछ भी मानिए, लेकिन प्रॉपर सफलता नहीं मिल पाई अभी तक। अभी भी व्यवसायिक कार्यों में बहुत बच्चे कार्य कर रहे हैं। तो देखिए इसके समाधान के लिए जहां सरकार कार्य कर रही है, सरकार कार्य कर रही है, सरकार को भी करना है। जो एनजीओ इस क्षेत्र में काम कर रहे हैं उनका भी सराहनीय योगदान है, लेकिन जो पेरेंट्स हैं, अभिभावक, अभिभावक और जो जन सामान्य हैं, जन सामान्य, जन सामान्य को भी इसमें सहयोग देना होगा। देखिए हम नुक्कड़ नाटक के माध्यम से समझा सकते हैं, नुक्कड़ नाटक के माध्यम से समझा सकते हैं। इसके साथ साथ गोष्ठियां, गोष्ठियां करके, गोष्ठियां करके भी समझाया जा सकता है। तो स्टूडेंट्स ये जो बाल श्रम है एक अपराध है, बाल श्रम एक अपराध है, अपराध, अपराध है, ठीक। आओ मिलकर, आओ मिलकर सभी इसके समाधान में, इसके समाधान में, में सहयोग दें, सहयोग दें। तो देखिए, मैं समझता हूं कि यहां तक फोर्टी फोर हंड्रेड वर्ड्स हो गए होंगे। स्टूडेंट्स, ऐसे को हमें रटना नहीं है। मैं देखता हूं करीब 80 स्टूडेंट्स होंगे जो ऐसे मेरे को भेजते हैं, ऑनलाइन स्टूडेंट होंगे इतने जो मेंस लिख रहे हैं इस बार। तो वो कई बार हमें कोटेशन लिख के भेजते हैं। कोटेशन हम लिखते हैं तो चार चांद तो लग जाते हैं, लेकिन क्या वो हमें याद हैं या मुझे चेक कराने के लिए भेजते हैं, तो वो गलत हो जाता है। याद हैं तो लिख सकते हैं, वरना आप बहुत ही इजी लैंग्वेज में लिखिए ऐसे को। यहाँ कोई राजभाषा का प्रयोग नहीं होता है ना। ऐसे एक ऐसी चीज़ है जिसमें आप अपनी रिकमेंडेशन भी दे सकते हैं। तो बहुत ही साधारण से शब्दों में लिखिए, यानी एक्सपर्ट यानी एग्जामिनर जहां से भी आपके एसे की जिस लाइन से भी पढ़ना शुरू करे वहीं से उसको समझ में आ जाए। तो स्टूडेंट्स, ये मुझे केवल एक ही एसे कराना था। आगे भी जीत आईएएस का आपको पूरी टीम का आपको सहयोग इसी तरीके से मिलता रहेगा, प्रार्थना करता हूं। तो best of luck, okay, thank you.